देखिए, Delhi police की cyber crime cell ने एक बहुत बड़े job scam का भंडाफोड़ किया है। हरियाणा से चलाए जा रहे इस गिरोह ने फर्जी सरकारी वेबसाइट बनाकर सत्ताईस हजार लोगों से ठगी की है। वेबसाइट पर करीब तेरह हजार नौकरियों की पेशकश की गई थी। इस गैंग में शामिल पाँच लोग कथित तौर पर जॉब एस्पिरेंट्स को एक मैसेज भेजते थे, जॉब अप्लाई के लिए लोगों से पैसे वसूलते थे, जिसके चलते इन्होंने एक करोड़ नब्बे लाख रुपए की ठगी को अंजाम यहाँ पर दिया है। आलोक मेरे साथ ज्यादा अपडेट के जुड़ गए हैं। आलोक, ये जो पाँच लोग हैं, क्या इनका बैकग्राउंड है, कैसे ये लोगों को बेवकूफ बनाने थे, क्या उनका पूरा का पूरा मोडस था यहाँ पर?
जी भैया देखिए दो अहम बातें हैं। एक तो ये कि जो लोग गिरफ्तार हुए हैं वो उनमें से दो व्यक्ति ऐसे हैं जो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं और एक वेब डिज़ाइनर है, और एक व्यक्ति इनमें से जो कि जिसको कहते हैं एग्जामिनेशन सेंटर चलाते थे। एग्जामिनेशन सेंटर वो होता है जो दिल, जो सरकारें जब एग्जामिनेशन सेंटर वालों को पैसा देती है, ठेका पे ठेका देती है ताकि वो एग्जामिनेशन कंडक्ट करा सके। ये एग्जामिनेशन सरकारी एग्जामिनेशन होते हैं, ऑनलाइन एग्जामिनेशन जैसा हम लोग को पता है। तो इन लोगों को पता था कि किस तरीके से प्रक्रिया होती है, किस तरीके से एड्स छपते हैं, किस तरीके से आ, सरकार जो है आ, लोगों को अप्लाई करवाती है कोई एग्जाम करवाने के लिए। तो ये प्रक्रिया इन लोगों को पता थी, इसी के कारण से इन्होंने आ, इस तरह का गोरख धंधा स्टार्ट करने का सोचा। इन्होंने पहले तो सबसे पहले इस तरह के वेबसाइट्स बनाई जो कि वेब डिज़ाइनर और सॉफ्टवेयर इंजीनियर ने बनाई, और उसके बाद ये वेबसाइट जो कि हेल्थ मिनिस्ट्री के अंडर में दिखाते हुए वेबसाइट बनाई। दो अलग अलग वेबसाइट्स हैं और इनके इस पे ये बोला कि लगभग लगभग तेरह हज़ार वैकेंसीज हैं और ये वैकेंसीज जो हैं वो data operator, accountants, ambulance drivers और कैब ड्राइवर्स जो कि हेल्थ मिनिस्ट्री के अंडर में आएगी। तो लोगों ने देखा कि इस तरीके से वैकेंसी आ रही है हेल्थ मिनिस्ट्री के अंडर में, लोगों ने अप्लाई करना शुरू किया। अब इसमें जो अप्लाई करना था उसमें आपको 500 से 400 से 500 रुपए देना था रजिस्ट्रेशन फीस। आपको पता है कि अगर आप एक व्यक्ति से 400-500 रुपए लेते हैं और हजारों लोग अगर 400-500 रुपए देंगे तो पक्का आपको 1 लाख और करोड़ों रुपए बन सकते हैं। तो उसी तरीके से लगभग 27,000 लोगों ने अप्लाई कर दिया। 500 रुपए दिया सबने, किसी ने 400 रुपए दिया, जैसा जैसा जॉब प्रोफाइल था उस हिसाब से 400 और 500 रुपए लिए गए। उस हिसाब से इन लोगों ने एक करोड़ नब्बे लाख रुपए बना लिए। अब जब लोगों के पास आ, आ, लोगों ने रजिस्ट्रेशन करा लिया और लोगों को ये लगा कि अब एग्जाम की डेट आनी चाहिए, एग्जाम कब होगा या इंटरव्यू कब होगा, तो इन्होंने दोबारा इसके ऊपर अप्लाई किया और पूछा कि भाई हमें बताइए कि कब डेट होगी। तो इन लोगों ने रिस्पॉन्ड करना बंद कर दिया। अब लोगों को ये लगा कि भाई हम हमें चीट चीटिंग हुई है, तो लोगों ने सोशल मीडिया पे लिखना शुरू किया। कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पे डाला, कुछ लोगों ने सरकारी जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसको टैग किया, ओरिजिनल हेल्थ मिनिस्ट्री को ट्रैक किया, टैग करके।
कंप्लेन करना शुरू किया कि आपने ऐड निकाला था और ऐड में आपने बताया कि एग्जाम होगा, लेकिन हमने तो रजिस्ट्रेशन करा लिया लेकिन एग्जाम डेट नहीं आ रही है। तो उसके तरह उस तरीके से सरकारों को पता चला, एजेंसीज को पता चला कि कुछ इस तरह की चीटिंग हो रही है। साथ ही साथ एक व्यक्ति ने लोग जो पुलिस है लोकल थानों में भी कंप्लेंट की। उसके बाद Delhi police साइबर सेल ने एक केस रजिस्टर किया और उन्होंने इस मामले की जांच शुरू किया। जांच शुरू करने के बाद उन्होंने पाया कि इस तरह का फ्रॉड हो रहा है और इस तरीके से उन्होंने जो बैंक अकाउंट दिए गए थे उसको पहले खंगाला और उसके थ्रू पता चला ये फर्जी बैंक अकाउंट है, उसके द्वारा लोगों तक पहुंचे और फिर इस पूरे गोरख धंधे का भांडाफोड़ हुआ है।
ठीक है, हाँ, हम्म,
जी अनुया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। शुक्रिया आलोक इस अपडेट को हम तक पहुंचाने के लिए। बड़ा गोरख धंधा था जिसे पुलिस ने, Delhi police की साइबर सेल टीम ने यहाँ पर क्रैक किया है।